जो कोई नहीं करता उसे करने का मज़ा या अंदाज़ ही अलग है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं उस क्वेश्चन के बारे में बात कर रहा हूँ जो आपको 9 जनवरी रात 8 बजे आपको मॉडल पेपर के रूप में Class 12th Geology का जो 2023 के लिए जो आने वाले होंगे उनका मॉडल पेपर मैंने बनाया है। आपको याद होगा कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल इस विषय पे उतना ध्यान नहीं देता, तो मेरा चैनल पूरी तरीके से रिस्की है। मैं आ, हर एक बार ये बताते आ रहा हूँ कि मुझे सिस्टम से लड़ना पड़े कोई दिक्कत नहीं है, हम Geology का मॉडल पेपर भी बना सकते हैं, ठीक है। तो जिस प्रकार से मैंने पढ़ाया था सेम पूरे जैक के इंफॉर्मेशन को, जैक के नोटिस को फॉलो करते हुए मैंने मॉडल सेट बनाया है जो कि आपको रात आठ बजे मिल चुका है। आप जल्दी से उस मॉडल पेपर को डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक टेलीग्राम में मिल जाएगा आपको, मतलब डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे आपको नोट्स अवेलेबल है, ठीक है। और अभी के समय में आपको हम अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हैं, हर एक वीडियो में हम नहीं देते, ठीक है। और इसमें ओनली आप मैसेज करोगे नोट्स के लिए, आपको नोट्स नहीं पीडीएफ हम मॉडल पेपर केवल देंगे। नोट्स के लिए आपको टेलीग्राम पर जाना ही पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। देखो इस टाइप से कुछ हमने बनाया है, झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची। ये इसलिए मैंने नाम दिया है ताकि कोई कमेंट ना कीजिएगा, ठीक है ना, कि आपने कॉपी किया है। इसलिए लिया है कि हमने पूरा झारखंड के जो बोर्ड है, जिसको जैक बोर्ड हम लोग कहते हैं, वो जैक बोर्ड के पूरे नियम कानून को मैंने फॉलो करते हुए लिया है, इसलिए मैंने इसका नाम लिया है। वार्षिक परीक्षा 2022-23 के लिए अवेलेबल है, मॉडल प्रश्न पत्र है, Class 12th, समय डेढ़ घंटा, विषय भूविज्ञान, पूर्णांक 35, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और फटाक से इसके आंसर के बारे में बात कर लेते हैं। हालांकि मुझे विश्वास है कि आपके पास जब से मॉडल पेपर गया होगा आप बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिए होंगे, या नहीं भी किए होंगे तो आपको 100% करेक्ट आंसर आपको हम इस वीडियो में प्रोवाइड करवाने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, वीडियो के लास्ट तक बने रहना है और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लिंक अपने तमाम दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये था जैक का नियम कि प्रश्नों का उत्तर अनिवार्य है, कुल 35 प्रश्न है, एक अंक निर्धारित है, विकल्प दिया गया है 4, सही विकल्प का चयन भी करना है, गलत उत्तर होगा तो कोई अंक नहीं काटा जाएगा। तो सेम मैंने भी यहाँ पे लिया हुआ है, ठीक है। लेकिन इसमें जैक का कोई भी हाथ नहीं है भाई साहब, क्रेडिट जैक को नहीं मिलना चाहिए, ठीक है, मेरे चैनल को ही मिलना चाहिए। आगे कंग्लोमेरेट किस प्रकार का सेल है, ये क्वेश्चन है, ठीक है। What types of rocks is conglomerate, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अवसादी चट्टान। फटाफट हम लोग फास्ट काम करेंगे। इसके बाद कौन एक गैंग खनिज है, कौन एक गैंग खनिज है, उसका हो जाएगा सीलोमेलन। कि क्या हो जाएगा, सीलोमेलन। आगे बढ़ो, कौन सा खनिज एल्युमिनियम का अयस्क है, बॉक्साइट, आप सभी को पता है, इंग्लिश मीडियम में भी दिया हुआ है, ठीक है। धनबाद प्रसिद्ध है किसके लिए, कोयला निक्षेप के लिए। किसके लिए, कोयला निक्षेप के लिए। देखो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है ना, सोना, तांबा, कोयला, लोहा निक्षेप, ये सब। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कोयला निक्षेप के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं। जीवाश्म विज्ञान भूविज्ञान की वह शाखा है जिसमें अध्ययन किया जाता है, ठीक है, किसकी, तो सब पढ़ने के बाद आप देख लेना ऑप्शन नंबर तीन, भूवैज्ञानिक आयु के पौधे एवं जीवों का जो पर्पटी के शैलों में प्राकृतिक विधियों द्वारा सुरक्षित रहते हैं उनका अध्ययन हम करते हैं, जीव मतलब जीवाश्म विज्ञान के अंतर्गत, ठीक है। तो इसका इंग्लिश में भी दिया हुआ है। ट्राइलोबाइटा का जो शरीर होता है तिरछे ढंग से विभाजित रहता है, कितने भागों में? दो भागों में। कितने भागों में? दो भागों में, ठीक है। यहाँ पे ये लिखा हुआ है। यह किसने कहा था कि वर्तमान भूत की कुंजी है? ठीक है, जेम्स हटन ने। किसने? जेम्स हटन ने। आगे बढ़िए, संगमरमर किस प्रकार का सेल है? संगमरमर किस प्रकार का सेल है? ये है आपका कायांतरित सेल। कितने प्रकार का सेल? कायांतरित सेल, जिसको इंग्लिश में हम लोग मेटामॉर्फिक रॉक बोलते हैं। मैं आपको बता दूं, अभी तक जितने भी क्वेश्चन आंसर वाले वीडियो हैं, एक प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको पहले आप देख लेना, नहीं तो जब तक उसे आप नहीं देखेगा ना तब तक कुछ भी समझ में नहीं आएगा। मैं इतना स्पीड इसलिए यहाँ पे बोल पा रहा हूँ, पूरे क्वेश्चन को एक बार में ही बता दे रहा हूँ, बिकॉज मैंने पढ़ाया है तो मुझे ये पता है कि कितनी मेहनत लगती है, और जो स्टूडेंट्स पढ़े हैं एक एक क्लास को उनके लिए भी इजी लग रहा होगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे, मुझे लगता है एट्टी परसेंट ऐसे स्टूडेंट्स हैं इस चैनल पे, एट्टी परसेंट जो रेगुलर क्लास नहीं किए हैं और उनको ये क्वेश्चन डायरेक्ट कुछ नहीं पहाड़ लग रहा होगा, ठीक है। तो फिर फंस जाओगे, और इसको कैसे भी करके आपको याद करना है बस, हम नहीं जानते, ठीक है। कायांतरित सेल। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कौन सा खनिज तांबा का अयस्क है? कौन सा खनिज तांबा का अयस्क है? ऑप्शन देखिए समझ में आ जाएगा। बॉक्साइट जो है एल्यूमिनियम का था, हेमेटाइट जो है लोहा के लिए था, चाल्कोपायराइट आपका तांबा का है, पिच ब्लेंड किसी और का है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चाल्कोपायराइट। यहाँ पर भी लिखा हुआ है चाल्कोपायराइट। आगे बढ़ो। अश्मि भवन के कारण जीव जंतु तथा पेड़ पौधे के अवशेष किसमें परिवर्तित होते हैं? देखिए अश्मि भवन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें गर्मी, तापदाब ये सब के चलते कोई चीज़ों में चेंजिंग होती है। तो जीव जंतु तथा पेड़ पौधे के अवशेष किसमें परिवर्तित होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ना फंस जाओगे आप, इसमें आपका आपके दिमाग से अगर देखा जाए तो ये हो जाएगा कोयला आंसर इसका, लेकिन ये गलत हो जाएगा। कोयला क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। इसके जगह पे हम लोग अश्मि भवन में ये भी आता है कि बहुत ज़्यादा रिएक्शंस होते हैं, तो इसके चलते खनिजों का निर्माण यानी कि मिनरल्स बन जाते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? खनिज या मिनरल। आगे बढ़ते हैं। इसमें है कि भू आकृति आधार पर भारतीय प्रायद्वीप को कितने भागों में बांटा गया है। पहली चीज प्रायद्वीप यहाँ पे बोला है, उपमहाद्वीप नहीं, प्रायद्वीप। भारत, भारत का जो प्रायद्वीप है कितने भागों में बांटा हुआ है? दो भागों में। कितने भागों में? दो भागों में, इन टू पार्ट्स। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इन टू पार्ट्स। जादूगोड़ा किस लिए प्रसिद्ध है? तो जादूगोड़ा आप सभी को पता है यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? यूरेनियम के लिए, ठीक है, यूरेनियम के लिए। आगे बढ़ो। इसमें लिखा हुआ है शैलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? शैलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? शैलकी विज्ञान कहते हैं। क्या कहते हैं? शैलकी विज्ञान, इंग्लिश में से हम लोग पेट्रोलॉजी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़िए। पायरोलुसाइट का अयस्क है, पायरोलुसाइट का अयस्क है क्या चीज़? लोहा का, तांबा का, मैंगनीज का, किसका? तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मैंगनीज का अयस्क है। क्या चीज़? पा, पायरोलुसाइट, ठीक है। यहाँ पर भी इंग्लिश में दिया हुआ है मैंगनीज का। चाल्कोपायराइट का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका होता है C U F E S two. क्या होता है? C U F E S two, ठीक है। आगे बढ़िए, निम्न में से कौन सी सबसे बड़ी अवधि है? निम्न में से कौन सबसे बड़ी अवधि है? सबसे बड़ी अवधि, ठीक है, ये होता है पीरियड यानी कि कल्प। कल्प जो है सबसे बड़ी थी, एरा जो था सबसे स्टार्टिंग वाला था, और युग जो था ये तो पीछे वाला युग हम लोग समझ ही रहे हैं, और काल मतलब ये कोई अलग है। तो इसको हम लोग अवधि केवल बोलेंगे, ड्यूरेशन बोलेंगे, कौन ज़्यादा अवधि तक चला था, ठीक है, ड्यूरेशन सबसे बड़ा कल्प का था, ठीक है। चलिए, कौन सा एक सूचक जीवाश्म है? ठीक है, तो इसका हो जाएगा गेंगा मैप्टोरिस। के क्या इसका हो जाता है करेक्ट आंसर? गेंगा मैप्टोरिस। आगे बढ़िए, कोडरमा जिला प्रसिद्ध है, जो कोडरमा जो जिला है ये प्रसिद्ध है आपका अभ्रक के लिए। किसके लिए? अभ्रक के लिए, ठीक है। आगे बढ़िए, इसमें देखिए को कोडरमा का ही है, माइका मीन्स अभ्रक होता है, इसका करेक्ट आंसर। चंद्रमा, पृथ्वी के चंद्रमा का निर्माण किस युग में हुआ था? तो कार्बोनिफेरस में हुआ था, कि माओसिन में हुआ था, कि क्रिटेशियस में हुआ था, कि प्लावोसिन में हुआ था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाता है कार्बोनिफेरस में। किसमें? कार्बोनिफेरस में चंद्रमा का निर्माण हुआ था। इंग्लिश भी लिखा हुआ है। आगे बढ़िए, आर्थिक भूविज्ञान के में किस शाखा का हम लोग स्टडी करते हैं? देखिए आर्थिक भूविज्ञान उसी को हम लोग करते हैं जिससे हमको थोड़ा इनकम भी हो, उसका हम उपयोग भी कर रहे हैं। तो अयस्कों का खनिज में एक ऐसा पार्ट होता है अयस्क, अयस्कों का उपयोग क्या करते हैं हम लोग, बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है। इसके बाद इसी को इंग्लिश में हम लोग और मिनरल भी बोल देते हैं। आगे भूकंप तंत्र, मतलब जो भूकंप का जो तंत्र होता है उसका मतलब किसने प्रतिपादन किया था, यानी कि उसको किसने पर, प्रस्तावित किया, तो उसको किया था रिक्टर नामक एक कोई वैज्ञानिक है रिक्टर। तो इसी का एक मानक भी बना दिया रिएक्टर। क्या बना दिया है? रिएक्टर, ठीक है। तो रिएक्टर बना दिया है, कोई बात नहीं, इसको आप याद रखिएगा, रिक्टर इसका करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है। इंग्लिश भी आप देख सकते हैं रिक्टर का कैसे होता है। आगे आगे हम लोग बढ़ते हैं। एक अवसादी परत जिसकी मोटाई एक सेंटीमीटर से क्या होती है, अधिक होती है। एक अवसादी परत जिसकी मोटाई एक सेंटीमीटर से अधिक होती है उसे हम लोग स्ट्रेटम कहते हैं। क्या कहते हैं? स्ट्रेटम। इसको आप याद रखोगे। एक अवसादी परत जिसकी मोटाई एक सेंटीमीटर से अधिक होती है उसे हम लोग स्ट्रेटम कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसमें लिखा हुआ है पैरों के निशान, ठीक है, पैरों के निशान कौन से चट्टानों में हो सकते हैं? आग्नेय में, क्योंकि बहुत ज़्यादा कठोर होता है, नहीं होगा। अवसादी में शायद देखते हैं, रूपांतरित में, और आगे कोई नहीं दिया है। तो जब ज्वालामुखी में तो हो ही नहीं सकता, ज्वालामुखी में पैर का निशान देने जाओगे पूरा आग होता है, ठीक है। तो इसमें हो जाएगा सेडिमेंट्री रॉक्स यानी कि अवसादी, बिकॉज इसे ही परतदार सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? परतदार सेल। प्लस में इनके पास छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं ना, इनका ये परत पाया जाता है बहुत ज़्यादा, तो इस पर हमारा पैरों का निशान हो सकता है। आ गया, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सेडिमेंट्री, याद रखना। इसके बाद चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। लिखा है एक अयस्क की धातु सामग्री को किस रूप में जाना जाता है? एक अयस्क की धातु सामग्री को अधात्री के रूप में कहते हैं, ठीक है। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? गैंग कहते हैं।
ध्यान देना किसी प्रकार की कोई भी आंसर में फॉल्ट नहीं है, एकदम हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ये किया हुआ है, ठीक है। और जो लोग कॉपी करने को सोच रहे होंगे भैया कॉपी तो करना ही मत, वरना क्या हालत करेंगे वो मुझे पता है, ठीक है। पैलियोन्टोलॉजी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पैलियोन्टोलॉजी का अध्ययन तो ऐसे हम लोग जीवाश्म के अंतर्गत करते हैं, तो इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जीवाश्म का, ठीक है। तो इसमें फॉसिल्स, ठीक है। आगे, गोंडवाना प्रणाली के आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण होने का कारण क्या है? तो इसका कारण एक ही है कि वहाँ पे कोयला है। क्या है? कोयला। और गोंडवाना क्रम की सेल जो है ना झारखंड में थोड़ा ज़्यादा ही है, हीरा, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, कोयला। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कोयला, फटाक से एकदम, ठीक है। चलिए, डायनासोर किस युग के दौरान मतलब मौजूद थे? डायनासोर मिसेजोइक, मिसेजोइक क्या था? एक अवधि था, उसी अवधि के समय ये क्या हुए थे? मौजूद थे, उस समय डायनासोर का युग था, ठीक है। आगे यहाँ पे देखो मिसेजोइक का स्पेलिंग भी दिया हुआ है। आगे, प्लेसर निक्षेपों का निर्माण किसकी सांद्रता के कारण होता है? ये होता है यांत्रिक तथा अवशिष्ट दोनों के कारण, ठीक है। देखो यहाँ पे दिया हुआ है यांत्रिक और एक दिया हुआ है अवशिष्ट, ठीक है, यानी कि इसका दोनों के कारण मैंने बोला है, तो एक और दो दोनों, यानी कि ऑप्शन नंबर तीसरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद रूबी अभ्रक होता है, रूबी, रूबी अभ्रक जो होता है वो आपका होता है कहाँ पे? झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, असम। तो रूबी अभ्रक जो होता है वो पाया जाता है आपका झारखंड में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, संगुटी कास्म, ठीक है, जिसको ग्रेन्स कहते हैं, क्या कहते हैं? ग्रेन्स, मतलब कांग्लोमेरेट जो था ना इसको कहते हैं, और उसका ग्रेन्स मतलब तो हो गया दाना, शेप मतलब हो गया आकार। तो the shape of grains found in conglomerate is, तो मतलब उसमें कैसा होता है, ठीक है, मतलब उसका जो संगुटी कास्म यानी कॉन्ग्लोमेरेट जो होते हैं उसमें दानों का आकार क्या होता है। अभी फर्स्ट क्वेश्चन आपने देखा था कॉन्ग्लोमेरेट के बारे में कि वो क्या था, एक अवसादी चट्टान था, तो इसका दाना होगा, मतलब कि कॉन्ग्लोमेरेट अभी अवसादी चट्टान था तो उसका दाना तो ही करेगा, छोटा छोटा चीज़, तो क्या होगा, गोलाकार होगा, कोणीय होगा, उपकोणीय होगा, उपगोलाकार होगा। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा सब एंगुलर, क्या इसका होता है, उपकोणीय, सॉरी उपकोणीय, ठीक है ना, इसका ऑप्शन क्या होता है, उपकोणीय। एक सेकेंड हमको थोड़ा सा कंप्लीट करने दीजिएगा, ठीक है। हाँ, तो इसका जो उपकोणीय नहीं, इसका जो करेक्ट आंसर है वो होता है उपगोलाकार। थोड़ा सा हमको सस्पेंस लग रहा था, ठीक है ना, स्फेरिकल और एंगुलर में, ठीक है। तो उपगोलाकार क्या होता है, कांग्लोमेरेट का साइज होता है, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं इंग्लिश में सब स्फेरिकल। क्या होता है, सब स्फेरिकल। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि धारा संस्तरण, धारा संस्तरण में देखा जाता है किस चीज़ को, चूना पत्थर, चूना पत्थर, सेल, संगुटी का कि बल मतलब बालू का पत्थर। तो इसमें आप ध्यान दीजिएगा कि आपका इसमें करेक्ट आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा बलुआ पत्थर, यानी कि सैंड स्टोन। इसमें क्या होता है कि बलुआ पत्थर आप समझ रहे हो बालू के संरचना जैसा होता है। इसमें अगर पानी भी, अगर रेतीली पानी बह रही है ना लगातार, तो इसमें आपको संस्तरण मतलब होता है कि उसका लेयर थोड़ा दिख जाएगा बालू का, कि यहाँ पे इसका लेयर इतना है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, बलुआ पत्थर। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
प्रश्न है, लोपोलिथ आकार प्रदर्शित करता है कौन सा? समतल उत्तल, समतल अवतल, समतल उत, अवतल उत्तल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा समतल और उत्तल, ठीक है, प्लेन एंड कन्वेक्स यहाँ पे ये वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नीस चट्टान का उदाहरण है। नीस जो है कौन सा चट्टान का उदाहरण है? नीस तथा डाइक ये जो होता है ना सबसे कठोर चट्टान होते हैं आग्नेय शैल का, मतलब ये क्या है, उदाहरण है, याद रखिएगा। इग्नियस रॉक का क्या है, नीस जो है एग्जाम्पल है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। रेशेदार खनिज को क्या कहा जाता है? What is fibrous minerals called, ठीक है, तो उसको हम लोग एसबेस्टस कहते हैं। क्या कहते हैं? एसबेस्टस कहते हैं, याद रखिएगा एसबेस्टस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसमें है कि जुरासिक काल की कुल आयु लगभग कितना करोड़ वर्ष अनुमानित है? जुरासिक जो काल था उसमें कितना था, तो उसका था 45 करोड़ वर्ष, ठीक है, 45 यानी कि 45 करोड़ वर्ष अनुमानित था। नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच कौन सी पहाड़ी स्थित है? नर्मदा और ताप्ती के बीच आपका सतपुड़ा पहाड़ी है एक, यही स्थित है, ठीक है। इसको इंग्लिश में भी हम लोग सतपुड़ा ही कहते हैं। इस प्रकार से आपका जो है ये फाइनल होता है। आई होप दैट आपको टोटल आंसर मिल गया होगा एंड विश्वास है कि आप आगे पिछ इसी तरीके से और भी पढ़ाई करेंगे और पीछे का जितना भी क्लासेस है वो पीछे वाला क्लासेस को आप लोग कवर करते चलेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।